प्रेंट्स में अपने आई 20 लेके आया था ये अभी गर में शुरू हुई है और लगवग ये 10-15 दिन से ठंडा नहीं कर रहा था एक दम दिन में ठंडा नहीं साम को हलका फुल का एसी ठंडा होता था तो अब हम लोगों ने चेक किया है यह गैस का पाइप होता है यह पूर है एक्शली इसके पाइप को अपने कार में लगाते हैं और कहां पर लगाना है मैं आपको दिखाता हूं यह आपको जस्ट इंजन की पीछे एक पार्ट होता है वहां पर लगता है एक एक पॉइंट होता है वहां पर हम इसे लगाते हैं तो अभी भाईया उस देखिए ले वो gas entry point है क्योंकि भाईया ना चेक कर लिया gas थी नहीं तो अब ये entry point पे लगाएंगे और entry point पे लगाने के बाद आपको अब इस car के लिए 450 ml gas चाहिए तो इस machine में set कर देना होता है 450 ml उसके बाद कुछ 15-18 मिनिट का time लगता है machine पूरी AC system को clean करती है और वापस से gas fill कर देती है तो चलिए इस procedure में थोड़ा time लगेगा तो आपको detail दिखाएंगे ये point से चलिए अब circuit complete हो गया है तो अब gas in होगी ये तो आपको पूरी AC system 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 मैं आप राद कर दिखाएंगे कि आवाज कहते हैं यह सिगनल दे रहा है कि आप थोड़ा रूप के को नियर बहता है कि अगर यह कि नहीं करेंगे तो अध्यान में पाएंगे गाड़ी मसीन वर्कमिन से काम करता मिदिया है अच्छा सब्सक्राइब करता है अच्छा वह साफ भी करता है तो पूरा एसी सिस्टम को साफ कर जयता है अगर अगर गया है तो अभी यह ने कार ओन करके चेक करने के लिए गए अभी की गया फ्रापर फील हुई एक नहीं तो थोड़ा थंड़ा होता है तो मैं बताता हूं कि काम लाइक हुआ है की नहीं और थोड़ा उसको रेव कर दे हैं न्यूट्रल में तो रेड़ चेक कर पाए यह पुरा थंड़ा है वह पाईब चली फ्रेंड्स अब अंदर बैठके चेक करते हैं थंड़ा हुआ एक नहीं तो अभी आचुके हैं केविन में और अभी इसको लो पे करते हैं ऑट्यमेटिक क्लाइमिट कंट्रूल और एसी पूरा थंड़ा हो चुका है इतां मस्त हो गया देखे रखाड़ी तब तक पानी भार दिया हुआ है तो यह की बार देना है तो अड़े मारे दिटकार को हटा हुआ हुआ तब तक एसी चल नहीं ना चाप बशाप पास अब कर दो अब है तो अब ही कुलिंग तो परफेक्ट हो गई है लेकिन आगे से जो रेडियेटर पे जो कुछ गंदा जमता है ना उसे भाया क्लीन कर रहे हैं चलिए मैं आपको बाहर जल कर दिखाता हूँ पर रेडियेटर पुरा क्लीन करने से ना क्लीन एर अपने में अच्छा ठंड़ा से अंदर ठंड़ा होगा जसे कि प्रेडियेटर प्लीन किया जा रहा है और अच्छा से थंड़ा होगी तो फ्रेंट्स चलिए अब एक्चुली AC का काम हो गया है तो आपकी कार भी कम ठंडी कर रही है तो आप भी अपने कार का AC करा सकते हैं ये वीडियो आपके लिए है यूजफुल साबित होगा तो चली फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और ज्यादा ज्यादा स्यार करें नेक्स वीडियो में फिर बिलते हैं बाई बाई टेक क्या